अस्सलाम वालेकुम और नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है sahabaj. स्वागत करते हैं आपका एक नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम इस angle grinder को repair करने वाले हैं। इसके अंदर क्या समस्या है, यह जाम हो रखा है और हम इसके अंदर bearings को चेंज करने वाले हैं। सबसे पहले मैं क्या सोच रहा था कि इसका जो गियर बॉक्स का बेयरिंग है ये ख़राब है या फिर टूटा हुआ है, लेकिन दोस्तों ये तो बिल्कुल ठीक है। इसके अंदर के जो bearings हैं जो आर्मेचर के ऊपर और नीचे की तरफ होते हैं उन दोनों को हम चेंज करेंगे। सबसे पहले तो आप देख सकते हो कि ये बिल्कुल एक लोकल ग्राइंडर है, जैसे कि मार्केट्स में ज़्यादा करके आपको मिलते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले इसे repair करने के लिए हम क्या करते हैं कि देखते हैं कि ये जाम हो रखा है। अब इसे यहाँ पर दोस्तों हम कितना ही प्रेशर लगाकर क्यों ना घुमाएं, ये नहीं घूम पा रहा है। तो ऐसे में हम जानेंगे कि किस प्रकार से पता करें कि बेयरिंग कौन सा ख़राब है, गियर बॉक्स का या फिर ग्राइंडर का। अब यहाँ पर सबसे पहले हम क्या करेंगे, गियर बॉक्स को ओपन करेंगे। तो गियर बॉक्स को ओपन करने के लिए आपको सबसे टॉप पर चार स्क्रू प्रोवाइड किए जाते हैं। एक ये वाला, यहाँ पर दोस्तों इसे हम सबसे पहले खोल लेते हैं, इससे ऊपर वाले स्क्रू को खोलते हैं। तो इस तरह से करके ये टोटल चार स्क्रू यानी कि पेच दिए जाते हैं। इन चारों को आपको बिल्कुल खोल लेना है स्क्रू ड्राइवर की सहायता से। खोल लेने के बाद में इन स्क्रूज़ को आप अलग निकाल दीजिए और रख दीजिए। अब आपको क्या करना है, गियर बॉक्स के जो हेड है इसको इससे अलग करना है। अलग करने के लिए आप क्या करें, स्क्रू ड्राइवर की नोक से इसमें दूरी बनाएं और जैसे ही आप इसे इसके बीच में डालेंगे तो आपका गियर बॉक्स खुल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जो गियर बॉक्स का हेड है ये हमने बिल्कुल अलग कर लिया। अब यहाँ पर दोस्तों आप पता करेंगे गियर बॉक्स का बेयरिंग ख़राब है या फिर ग्राइंडर का। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस गरारी को हम काफ़ी प्रेशर लगाकर भी घुमाएँ तो नहीं घुमा पा रहे हैं, यानी कि या तो हमारा ऊपर का बेयरिंग या फिर नीचे वाला बेयरिंग ख़राब है। अब यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो कि जो गियर बॉक्स वाला बेयरिंग है वो बिल्कुल ओके कंडीशन में है, ये बिल्कुल आसानी से चल रहा है, घूम रहा है। तो इसमें हम ये जो गियर बॉक्स वाला बेयरिंग है ये तो हम चेंज करेंगे नहीं। अब हम ओपन करेंगे ग्राइंडर को। तो यहाँ पर एक ये वाला स्क्रू, एक ये वाला और दो आपको एक ये वाला और एक ये वाला, चार स्क्रू मिलते हैं जो कि आपके जो हेड है गरारी बॉक्स का उसको ग्राइंडर से अलग करते हैं मशीन से। तो हम क्या करेंगे, इन चारों स्क्रूज को ओपन कर लेंगे। अब ज़्यादा करके जाम होने के चांसेस में ऊपर का बेयरिंग ज़्यादा ख़राब होता है। तो हमने क्या किया, यहाँ पर हम चारों स्क्रूज को ओपन कर लिया। अब दोस्तों जैसे ही हम हल्के से इसे हिट करेंगे या फिर स्क्रू ड्राइवर की नोक की सहायता से इसमें गैप बनाएंगे, जो इसका हेड है वो बिल्कुल अलग हो जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। इस तरह से आपको इसके हेड को अलग कर लेना है। तो यहाँ पर दोस्तों ये आपका हेड बिल्कुल आपके ग्राइंडर से अलग हो गया। तो इससे हमारा फ़िलहाल कोई काम नहीं है, तो इसे हम अलग रख देते हैं। पार्ट्स को अच्छे से संभाल के रखिएगा क्योंकि बाद में आपको इन्हें असेंबल भी करना होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये बिल्कुल यहाँ से जाम हो रखा है। ऊपर आप देख पा रहे हो कि जो ऊपर वाला बेयरिंग है वो टूटा हुआ है। अब यहाँ पर दोस्तों डायरेक्टली ही आप इस आर्मेचर को इस तरह से खींचने की कोशिश ना कीजिएगा क्योंकि ये नहीं निकल कर आएगा। इसके लिए सबसे पहले आपको इसके कार्बन निकालने होंगे। वो किस तरह से निकालने हैं वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि बेयरिंग की क्या कंडीशन है, बेयरिंग बिल्कुल टूटा हुआ है।
तो हम क्या करते हैं, पहले इसको आर्मेचर को बाहर निकालेंगे। तो हम क्या करेंगे, पहले तो इसे नीचे के साइड से जो इसका कवर होता है उसे हम ओपन करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों क्या है कि मैक्सिमम चांसेस में यहाँ पर स्क्रू लगाए जाते हैं, लेकिन लोकली है और पता नहीं ख़राब हो गया है कि तो यहाँ पर टेप लगा रखी है, तो मैंने इसे कट आउट कर दिया। और नीचे की तरफ दो स्क्रू आपको प्रोवाइड किए जाते हैं, इन दोनों को मैं खोल लेता हूँ स्क्रू ड्राइवर से। यहाँ पर दोस्तों फोर्क और स्क्रू ड्राइवर की मदद से आप इन दोनों पेचों को खोल लीजिए और इस आप कवर को अब आप नीचे की तरफ निकाल सकते हैं। निकाल लेने के बाद में अब आप यहाँ पर दो कार्बन देख पा रहे हो। कार्बन के ऊपर यहाँ पर दोस्तों कवर लगाया गया है, इन कवर को आप रिमूव कर लीजिए। अगर स्क्रू दिए गए हैं तो स्क्रूज को रिमूव कीजिए। इसके बाद यहाँ पर आपका एक कार्बन लगा हुआ है और एक कार्बन इसके जस्ट अपोजिट साइड में लगा हुआ है। इन्हें निकालने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले स्क्रू ड्राइवर लेंगे छोटा वाला और इस स्प्रिंग को इस तरह से हटाएंगे और इस कार्बन को इस तरह से निकाल लेंगे। यहाँ पर दोस्तों कार्बन की जो वायर है वो टूटी हुई है। अगर टूटी हुई नहीं होती तो हम वायर पकड़ के कार्बन को पीछे की तरफ खींच सकते थे। तो यहाँ पर दोस्तों इसी तरह हम इस वाले कार्बन को भी निकाल लेते हैं। देखिए जी इस तरह से। तो यहाँ पर क्या हुआ कि हमने ग्राइंडर के दोनों कार्बन्स को निकाल लिया है। अब इसके बाद से हम इसके आर्मेचर को आसानी से बाहर की तरफ निकाल पाएंगे। ये हमारा आर्मेचर हमारे सामने निकल कर आता है। यहाँ पर दोस्तों जो बेयरिंग हमारा ब्रेक हो रखा है, सबसे पहले हम इसे चेंज करेंगे। तो इस जो यहाँ पर नट लगाया गया है ऊपर की तरफ, इसे हम 10 नंबर की का इस्तेमाल करते हुए सबसे पहले एंटी क्लॉकवाइज घुमाकर इसे खोल लेते हैं। अब दोस्तों एंटी क्लॉकवाइज घुमाने पर क्या होगा, ये नट आपका खुल जाएगा। जैसे ही आप इस नट को खोल देते हैं, इसके पीछे गरारी लगी होती है, इसे आप निकाल दीजिए। निकाल देने के बाद में अब आपको करना क्या है, अब आपको अपना बेयरिंग निकालना है। ये बेयरिंग की शीट हो गई और ये आपका बेयरिंग है। तो ये यहाँ पर दोस्तों क्या है कि बेयरिंग टूटा हुआ है, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसमें से कचरा निकाल लेते हैं और अब बेयरिंग को निकाल लेते हैं। और ये इस बेयरिंग की शीट हो गई। तो यहाँ पर दोस्तों अब हमने सब चीज़ों को डीअसेंबल कर दिया है। अब वापस से असेंबल करने की बारी आती है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, एक बारी तो अच्छे से इन सभी पार्ट्स को साफ़ करेंगे। बेयरिंग के नंबर को यहाँ पर सर्टिफाइड करेंगे तो यहाँ पर 608 नंबर एच सी एच बेयरिंग का इस्तेमाल किया गया है। ओल्ड बेयरिंग नंबर आपको वेरीफाई करना ज़रूरी है ताकि आपको आसानी रहे। इसके बाद इसके पार्ट्स को अच्छे से हम साफ़ कर लेते हैं। अब यहाँ पर आप चेक कर लीजिए जो आपका नीचे वाला बेयरिंग है वो ठीक कंडीशन में है या फिर वो भी ख़राब हो रखा है। अगर ख़राब है तो इसे भी आप चेंज कर दीजिए। यहाँ पर दोस्तों मैंने देखा नीचे वाला बेयरिंग बिल्कुल ओके कंडीशन में है, तो हम ऊपर वाला बेयरिंग चेंज करते हैं। तो यहाँ पर ये मैंने 608 नंबर एच सी एच ब्रांड का वही कॉपी बिल्कुल सेम टू सेम बेयरिंग लिया है और इसे इसके अंदर हम फिट करने वाले हैं।
ठीक है, तो अब फिट किस तरह से करना है अब वो भी आप देख लीजिए। सबसे पहले अपने आर्मेचर को लीजिए। आर्मेचर के ऊपर आपको एक ये दोस्तों ये प्लास्टिक की आप ब्लेड देख पा रहे हो, ये हवा के लिए होती है। इसके बाद जो ये आप आयरन शीट देख पा रहे हो ये आपको लगा देनी है, जो कि आपके फ्रंट साइड के बैलेंस को कवर करता है। इसके बाद इसे लगा देने के बाद में अब आपको जो अपने आप 608 नंबर बेयरिंग लिया है उसे इसके ऊपर सेट करना है। ये आसानी से सेट हो जाता है, आपको कुछ भी जोर ज़बरदस्ती करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। अब इसके बाद में जैसे कि हमने इसमें से क्या था, गरारी निकाली थी नट को खोलने के बाद, तो अब वो हम गरारी यहाँ पर लगा देते हैं। ये वाली गरारी थी, ये यहाँ पर हम इसके ऊपर लगा देते हैं। ठीक है, इस तरह से जिसमें जो गरारी की कोर्स है वो आपको ऊपर की तरफ रखनी है, जिस तरह से हमने खोला था। और जो नट हमने खोला था वो भी अब हमें लगाना है और अब हमें इसे क्लॉकवाइज घुमाते हुए इसे टाइट करना है, वही 10 नंबर की का इस्तेमाल करते हुए। अच्छे से प्रेशर लगाकर आप इसे टाइट कर दीजिएगा। कर देने के बाद में अब हम क्या करते हैं, जो पीछे वाला बेयरिंग था वो ओके कंडीशन में था, तो हम क्या करते हैं इसके अंदर भी ग्रीस डालकर इसे कंप्लीट कर देते हैं ताकि जो इसकी लाइफ है हम उसे काफ़ी हद तक इम्प्रूव कर पाएँ। लगा देने के बाद में इसका जो बेयरिंग का शील है, यहाँ पर प्लास्टिक सील का इस्तेमाल किया जाता है तो यह आसानी से लग जाता है, तो इसे लगाना अपना बिल्कुल भी ना भूलना और हो सके तो ऑयल मत डालना बेयरिंग के अंदर, जिससे क्या होगा ग्रीस निकल जाता है। अब हम इसे फिट करते हैं। तो सबसे पहले तो ग्राइंडर की बॉडी के अंदर हम उसका आर्मेचर फिक्स करेंगे। तो यहाँ पर एक बारी आप इसे आर्मेचर को अंदर के साइड से अच्छे से साफ़ कर लीजिएगा और एक बारी चेकआउट कर लीजिए, कोई और परेशानी तो आपको नहीं है। ऑल इन्फॉर्मेशन कंटिन्यू करने के बाद में अब हम हमारे आर्मेचर को ग्राइंडर के बॉडी के अंदर फिक्स करते हैं। इस तरह से आपने फिक्स कर देना है। हल्का सा प्रेशर आप आगे की तरफ लगाएंगे तो ये आसानी से सेट हो जाएगा। यहाँ पर जो आप ये आयरन ब्लेड देख पा रहे हो, इसकी जो ये कोर है ये आपको इन स्लॉट्स में इस तरह से चार खांचे हैं, इनमें आपको इस तरह से प्रेशर करके फिक्स कर देनी है, तो ये आसानी से फिक्स हो जाता है। तो ये हल्का सा लूज़ ही रहता है, तो इसे आप इग्नोर करिए, इससे कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद जो आपका गियर बॉक्स का हेड है इसे हम लगाएंगे इसके ऊपर इस तरह से। लगा देने के बाद में अब हमने जैसे कि यहाँ पर चार बोल्ट्स को रिमूव किया था, उन्हें खोला था, वापस से लगाकर आपको वो लगा देने हैं और उन्हें टाइट करना है। जैसे कि ये एक बोल्ट हमने लगाया, इसे हम लगाकर टाइट कर देते हैं। यानी कि दोस्तों पहले तो आप क्या कीजिएगा, चारों बोल्ट्स को लगा लीजिए, फिर उन्हें हल्का हल्का बराबर से टाइट कीजिएगा। ऐसा नहीं करना है कि आपने एक बोल्ट लगाया उसे फुल टाइट कर दिया। चार बोल्ट्स लगा दिए, कंप्लीट कर दिए। इसके बाद इन्हें हम टाइट कर देते हैं। टाइट इतना कीजिए कि ऐसा भी ना हो कि जो आपकी स्क्रू की चूड़ियाँ हैं वो बिल्कुल ख़राब हो जाएं, तो इन्हें हल्के हल्के हाथ से अच्छे से आपको टाइट कर देना है। तो यहाँ पर मैंने चार बोल्ट्स को कंप्लीट टाइट कर दिया है। अब एक बारी हम इस गरारी को घुमा कर देखते हैं तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, तो ये ओके कंडीशन में है और वर्क कर रही है। तो पहले ये क्या था कि ये जाम हो रखी थी, इतना कर देने के बाद में अब आपको अपने कार्बन लगाने हैं वापस से। तो पहले तो क्या कीजिएगा, स्क्रू ड्राइवर की सहायता से स्प्रिंग को रिमूव कीजिए, अपने कार्बन को कार्बन स्लॉट में डालिए और स्प्रिंग को उस पर प्रेशर बनाते हुए वापस से लगा दीजिए। लगा देने के बाद में दोस्तों सेम डिट्टो आपको कॉपी करते हुए जो उसके अपोजिट साइड वाला दूसरा कार्बन है वो भी आपको लगा देना है। यहाँ पर दोस्तों मैं क्या करता हूँ, आपको प्रैक्टिकली बताते हुए जो सेकंड वाला कार्बन है अपोजिट साइड वाला वो भी लगाकर हम कंप्लीट कर देते हैं। यहाँ पर दोस्तों ये स्प्रिंग हल्का सा टाइट है तो इसे हम प्रेशर बना के ऊपर की तरफ रखते हैं, स्लॉट के अंदर कार्बन डाल देते हैं और इसके बाद स्प्रिंग को उसके ऊपर प्रेशर बनाते हुए फिक्स कर देते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों हम इसके जो हेड को उसको फिट करेंगे तो उससे पहले हम क्या करेंगे, इसके अंदर हम ग्रीस लगा देते हैं। और दोस्तों जो आपके गरारी बॉक्स का हेड का जो सबसे बड़ा वाला गरारी है उस पर भी हम ग्रीस यहाँ पर लगा देते हैं ताकि जो पार्ट्स हैं उनकी अच्छे से repairing भी हो जाएगी और जो उनकी लाइफ है वो भी काफ़ी हद तक इम्प्रूव हो जाएगी। अब दोस्तों हम इसे फिट करते हैं। फिट कर दिया दोस्तों हमने, इसे अच्छे से हम एडजस्ट कर लेते हैं। और एडजस्ट करने के बाद में हमें यहाँ पर जो हमने चार स्क्रूज सबसे फर्स्ट में रिमूव किए थे, निकाले थे, उन्हें वापस से आपको लगा देना है। और लगाने के बाद दोस्तों चारों स्क्रूज को आपको अच्छे से टाइट भी कर देना है। इसके बाद दोस्तों ये आपका बेयरिंग चेंज करने का प्रोसेस हुआ कंप्लीट। अब जो यहाँ पर आपने जो पीछे वाले कार्बन के जो कवर्स रिमूव किए थे उन्हें आपको वापस से लगा देना है। और यहाँ पर दोस्तों जो पीछे वाला कैप है वो भी आपको लगा देना है। अगर स्क्रूज़ हैं तो स्क्रूज़ लगा दीजिए और टेप है तो टेप लगा दीजिए। यहाँ पर दोस्तों मैं इलेक्ट्रिसिटी लगाता हूँ, स्विच को करता हूँ ऑन, तो हमारा ग्राइंडर ऑन हो गया और ये वर्किंग कंडीशन में है। तो इस तरह से आप आसानी से bearings को चेंज कर सकते हो। I hope you guys video आपको पसंद आता है। अगर पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा बांटने के लिए अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें और आगे देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।